Hi guys, welcome back to my channel. मैं हूं स्वीटी और आप देख रहे हो SparklingSouls. आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि आप 24 घंटे में Apni Wish ko Manifest ना कैसे कर सकते हैं। वो कौन लोग होते हैं जो Apni Wish को बस 24 घंटे के अंदर अंदर ही Manifest कर लेते हैं? वो आज अपनी टेक्निक को डन करते हैं और अगले ही पल उन्हें उनकी विश मिल जाती है। कई बार ना ये सारे सवाल ना हमारे मन के अंदर भी उठते रहते हैं, जहां हमें ये लगता है कि इन्होंने आखिर ऐसा क्या अलग किया है जो हम नहीं कर पाए, आखिर इन्होंने अपनी टेक्निक को कैसे डन किया। ये सारे सवाल हमारे मन के अंदर उठते रहते हैं ना, तो हमें ये चीज़ तो फील हो जाती है कि जो चीज़ें हमने डन किया और इन्होंने डन किया उसमें ना ज़मीन आसमान का फ़र्क है। और यही फ़र्क को आज के इस वीडियो में मैं आपके साथ ना शेयर करने वाली हूँ। मान लीजिए ना आज आपको ये बता दिया जाए कि रात के 9 बजे आज आपको आपकी विश ना मिल जाएगी। जब आपको ये बता दिया जाएगा तो आप किस तरह से अपने बिहेवियर में चेंज करोगे, किस तरह से अपने मूड में चेंज करोगे, किस तरह से अपनी फीलिंग्स लेवल पे चेंज करोगे। आप यही ना सोचोगे कि नहीं आज शाम तक तो मैं पूरी तरह खुश रहूंगी, क्योंकि हम Apni Wish को ना कैसे मांग रहे हैं इसकी हद ना हम ही डिसाइड करते हैं। आप किस हद तक अपनी चीज़ों को मांगना चाहते हो वो कौन डिसाइड करेगा, वो आप डिसाइड करोगे। आपकी हद क्या है। जब वो चीज़ें आपकी लाइफ में आती है ना तो आपको ये चेक करना पड़ेगा कि कैसे आप अपने आप को पूरी तरह उस स्टेट में ले जाओ जहाँ पे ना आपकी विश आपको बस 24 Hours के अंदर अंदर, 24 घंटे के अंदर अंदर ना मिल जाए। क्योंकि जिस हद से आप अपनी चीज़ों को अपनी लाइफ में मांगोगे ना, उसी हद और उसी स्पीड से वो सारी चीज़ें ना आपकी लाइफ में आएंगी। अगर आप अपनी हद वाइब्रेशनल लेवल पे इसी मोमेंट पे डिसाइड कर लेते हो ना कि यस इसी मोमेंट पे मुझे मेरी चीज़ें चाहिए, तो वो चीज़ें आपको तुरंत उसी समय मिल जाती हैं। अगर आप अपनी हद इस तरह से डिसाइड करते हो ना कि ठीक है एक महीने के अंदर अंदर मिल जाएगा, नहीं मिला तो ये टेक्निक कर लूँगी, नहीं मिला तो वो टेक्निक कर लूँगी, नहीं मिला तो फिर उसके बाद ये कर लूँगी, इस हद से आप यूनिवर्स से मांग रहे हो ना, तो आप कभी अपने आप को मेंटली और इमोशनली और फिजिकली ना 24 Hours वाले टाइम लाइन के अंदर ना अपने आप को कभी ला नहीं पाओगे। अगर आप चाहते हो ना कि आपको आपकी विश 24 घंटे के अंदर मिले, तो आपको अपने आप को वाइब्रेशनली वहाँ ले जाना है ना जहाँ पूरी तरह अपने आप को उस पोजीशन पे रख दो कि इस मोमेंट पे मेरी विश तो मेरे पास खिंच के ही आएगी। जब आप इस तरह से इतने पावरफुल बिलीफ के साथ और इतने पावरफुल एनर्जी के साथ Apni Wish को मांगते हो ना, अपनी एक अलग हद डिसाइड कर लेते हो ना, तो वो सारी चीज़ें ना आपकी लाइफ में अट्रैक्ट होने लग जाती हैं। सो गाइज, अब हम मिलते हैं नेक्स्ट वाले वीडियो में। तब तक आप अपना ध्यान रखिए और खुश रहिए। Bye bye.